हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स कर्मचारियों के लिए मैं आज की दिन भर की बहुत ही लेटेस्ट अपडेट्स लेकर आया हूँ, जैसे कि आप सामने देख पा रहे हैं। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आपके वेलफेयर से रिलेटेड हम सारी चीज़ें इस चैनल पर दिखाते हैं, चाहे वो कर्मचारी हों, चाहे वो पेंशनर्स हो या फिर फैमिली पेंशनर्स हो। आप सभी के लिए हम नोटिफिकेशंस, सर्कुलर्स, ऑफिस मेमोरेंडम लेकर आते हैं, जिसे हम समझाए जाते हैं हमारे चैनल पर। साथ ही साथ पेंशनर्स की जो प्रॉब्लम्स होती हैं, चाहे वो उनकी पेंशन से रिलेटेड हो, उनके एरियर से रिलेटेड हो या अदर बेनिफिट्स से रिलेटेड हो, वो सब समझाई जाती हैं। साथ ही साथ उनको क्या कार्रवाई करनी है, कैसे सारी चीज़ों का टैकल करना है, वो सब हम इस वीडियो के या बोल सकते हैं हमारे चैनल के जरिए समझाते हैं। इसलिए आग, अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो सिर्फ इतना करना है, ऐसी समस्याओं से प्रॉब्लम, ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बस करना इतना है, फ्री में सब्सक्राइब करना है चैनल को, ब्लैक बटन के सब्सक्राइब को प्रेस करके। साथ ही साथ आपके पास हमारी वीडियोस के लेटेस्ट जो अपडेट्स हैं, जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशंस हैं वो पहुँचे, उसके लिए आपको बेल आइकन को यानी घंटे के निशान को ज़रूर प्रेस करना है, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाती है और आप हमारी वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाते हैं। पहली जो बड़ी खबर आ रही है वो बता दूं मैं, DA और डीआर के मर्ज को लेकर आ रही है। जैसे कि आप सभी को पता है कि DA और डीआर 50% पहुंच चुका है, उसके बाद मर्जिंग की खबर निकल कर आ रही है। साथ ही साथ एक कल पेंशनर्स ने पूछा था कि सर आप जो एट्थ पे कमीशन में एक्रोइड फॉर्मूला की बात कर रहे थे वो किससे रिलेटेड था, क्या है वो फॉर्मूला, किसके बेसिस पर वो काम करेगा, वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। लेटेस्ट जो बड़ी अपडेट आई है वो आपको और भी कई सारे अपडेट है, आप सामने स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे। हम सारी चीज़ों का डिटेल में बात करेंगे। और लास्ट जो आ रही है आठवें, लास्ट जो आ रही है 18 मंथ्स के डी और डी आर को लेकर की बड़ा अपडेट निकल कर आया है। पेंशनर्स और एसोसिएशंस ने सरकार पर, सरकार से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सरकार से बहुत सारी चीज़ें ऐड करवाई जा रही हैं। क्या अब उनका निकल कर आएगा आउटपुट, वो सारा इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे और सारा इस वीडियो में जानने की पूरी कोशिश करेंगे, इसलिए इसलिए बने रहिए हमारे चैनल पर। सबसे पहले बात कर लेते हैं DA और डीआर की मर्जिंग की। जैसा कि आप सभी को पता है पिछले कुछ दिनों, और मैं एक चीज़ बता दूं कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो इस बार का महंगाई भत्ता और महंगाई राहत है वो इस बार बहुत जल्दी अनाउंसमेंट देखने को मिलेगी, और वैसा ही ठीक वैसा ही हुआ। और आप सभी को पहले ही जो है काफ़ी दिन पहले ही इसकी अनाउंसमेंट देखने को मिली। फाइनली खैर हम बात करते हैं DA और डीआर के मर्ज की। आप सभी को पता है कि पांचवें वेतन आयोग में या जो पेंशनर्स फिफ्थ पे कमीशन में रिटायरमेंट हुए थे उनको पता भी होगा कि फिफ्थ के पे कमीशन के रिकमेंडेशंस के हिसाब से DA और डीआर को मर्जिंग किया गया था। और फिर इसके बाद में सिक्स पे कमीशन में इसको मर्जिंग नहीं दी गई थी। और बात करते हैं सेवन पे कमीशन की, फिलहाल जो चल रहा है तो सेवन पे कमीशन में भी इसमें मर्जिंग की बात नहीं है। जो लोग ये कह रहे हैं कि जब 50% DA और डीआर हो जाएगा तो वो जीरो से स्टार्ट हो जाएगा, या फिर हंड्रेड हो जाएगा उसके बाद ज़ीरो से स्टार्ट हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये सारी चीज़ें बिल्कुल सेपरेट्स हैं। डी ए डी आर आपका मर्ज नहीं होगा। आप सपोज करिए, आप बहुत सारे अभी आप देखेंगे पे कमीशन बहुत सारे थे जिनमें हंड्रेड के ऊपर भी डी ए और डी आर निकल गया है। सपोज अभी सिक्स पे कमीशन में अगर सपोज करते हैं कि हंड्रेड से ऊपर पे कमीशन, हंड्रेड से ऊपर जो है डी ए डी आर चल रहा है, तो ये ऐसे ही चलता रहेगा। सपोज करिए आपकी बेसिक पेंशन अगर चालीस हज़ार रुपये या तीस हज़ार रुपये है, तो अगर ये hundred percent D A D R हो जाता है, यानी कि अगर आपकी बेसिक पेंशन चालीस हज़ार रुपये है तो चालीस हज़ार ही आपको डी आर मिलेगा। उसमें कोई भी मर्जिंग जैसी सुविधा अभी सेवन पे कमीशन में नहीं गई है। लेकिन हाँ, अलग इसमें आगे जाके कुछ रिकमेंडेशंस होते हैं, कुछ चेंजेस होते हैं, तो उसमें कहा नहीं जा सकता। और अगर ऐसा होता है तो मर्जिंग करने से पेंशनर्स को बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है, कर्मचारियों को भी इसका फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि इसके बाद उनकी बेसिक पेंशन एट्टी हज़ार हो जाएगी, यानी चालीस हज़ार बेसिक प्लस चालीस हज़ार डी आर। तो मर्जिंग करने से हाँ कर्मचारियों, पेंशन और फैमिली पेंशन को बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। लेकिन सेवन सी पी सी में मैं जो है इस टाइप से मर्जिंग की कोई भी सुविधा प्रोवाइड नहीं कराई गई है। अब बात करते हैं दूसरी, जो पेंशन रिवीजन में लेकर के एक बड़ा अपडेट आ रहा था कि पेंशन रिवीजन का जो एक्रोइड फॉर्मूला है, मैंने पिछले कुछ दिनों इसकी बात की थी और ऑटोमेटिक पे रिवीजन की भी बात की थी। तो पेंशन्स कमेंट कर रहे थे कि इनमें से कौन सा बेस्ट है, मैंने उनसे पूछा था, तो उन्होंने पूछा था कि सर एक्रोइड फार्मूला क्या है, ये हमें जानना है। तो एक्रोइड फार्मूला थोड़ा सा मैं बता दूं कि क्या हो सकता है एक्रोइड फार्मूला, वो हम लेकर आए हैं पूरा, आप देख सकते हैं सामने स्क्रीन पर भी कि केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी और पेंशनर्स की पेंशन में इजाफे को लेकर के एक नए फॉर्मूले की चर्चा है आजकल, और वो एक्रोइड फार्मूला है। इससे फॉर्मूले से कर्मचारियों की सैलरी और पेंशन्स की बेसिक पेंशन में महंगाई, कॉस्ट ऑफ लिविंग और कर्मचारी की परफॉर्मेंस से जोड़ा जाएगा। इन सब चीज़ों के आकलन के बाद ही सैलरी में इजाफा होगा, इससे सभी वर्ग के कर्मचारियों को फायदा होगा। हालांकि अभी ये सिर्फ सुझाव है, इस पर विचार किया जा रहा है, अभी तक किसी फॉर्मूले को फाइनल नहीं किया गया है। इसके अलावा इसमें दो तीन चीज़ें और की गई हैं। तो क्या है वो दो तीन चीज़ें जिन पर विचार हो सकता है, आप देख सकते हैं सामने स्क्रीन पर। सातवें वेतन आयोग यानी सेवन सीपीसी की सिफारिशें 2016 में लागू की गई थी। उस बात को अब सात साल बीत चुके हैं या आठ साल कह सकते हैं बीत चुके हैं। सूत्रों की माने तो केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी तय करने के लिए आठवें वेतन आयोग यानी कि एट्थ पे कमीशन को लेकर के गठन को अभी कोई विचार नहीं है, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ। लेकिन नया फॉर्मूला बनाया जा सकता है जिससे केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी और पेंशन की बेसिक पेंशन हर साल तय हो सकती है। रेटिंग के आधार पर होगा पूरे साल का इंक्रीमेंट। ये भी देख सकते हैं कि क्या है एक्रोइड फॉर्मूला। सूत्रों की माने तो सरकार, केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों की वेतन, पेंशन भत्ते और पेंशन को रिवाइज करने के लिए आठवें वेतन आयोग यानी एट्थ पे कमीशन से अलग कुछ और सोच सकती है। केंद्रीय कर्मचारियों की पेंशनर्स की सैलरी, भत्ते और पेंशन की समीक्षा के लिए वेतन आयोग की गठन की जरूरत नहीं होगी। सूत्रों की माने तो केंद्रीय कर्मचारियों की परफॉर्मेंस तय करेगी कि उनका कितना इंक्रीमेंट होना है और कब होना है। इसके लिए उन्हें पूरे साल की रेटिंग दी जाएगी और रेटिंग के आधार पर ही उनकी सैलरी का परसेंटेज तय होगा। और इसके लिए आप बता दूं कि जो एक्रोइड फॉर्मूला है वो बेसिकली आपका कॉस्ट ऑफ़ लिविंग पर, उनके परफॉर्मेंस पर, पेंशनर्स कर्मचारियों के पेंशनर्स परफॉर्मेंस पर और कॉस्ट ऑफ़ लिविंग पर बेसिस होगी और आठवें वेतन आयोग में ये सारी चीज़ें हो जो है आगे देखने को मिल सकती है। लेकिन ये अभी सब जितने भी मीडिया है, चाहे यूट्यूब चैनल्स हैं, इन सब पे सिर्फ़ आंकलन लगाया जा रहा है या बोल सकते हैं गैसेस किए जा रहे हैं, लेकिन एग्जैक्ट क्या हुआ वो सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको गवर्नमेंट ही बता पाएगी। इसमें बहुत सारी चीज़ों पर बात अभी करना थोड़ी सी जल्दबाजी होगी, लेकिन जो मीडिया में खबरें आई थी मैं थोड़ा सा आपको बताया। अब आप देख सकते हैं कि आठवें वेतन आयोग के गठन पर मची क्या आ, मची रार, क्या लोकसभा चुनाव से पहले ही मिलेगी खुशखबरी। एक ये भी बड़ी खबर निकल कर आ रही जिसे मैं लेकर आया हूँ। केंद्र सरकार ने कर्मचारियों और पेंशनर्स के महँगाई भत्ते और महँगाई राहत में चार फ़ीसदी की बढ़ोतरी कर दी है। अब DA डीआर की पचास फ़ीसदी पर पहुँच गई। यह नियम है कि DA पचास फ़ीसदी के पार होते ही कर्मचारियों के वेतनमान और भत्तों में बदलाव होता है, जो कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी बता दिया था। अब बड़ी खबर निकल कर ये आ रही है कि कर्मचारियों को अब आठवें वेतन आयोग के गठन का इंतज़ार है। Confederation of central government employees एवं वर्कर्स के महासचिव मिस्टर एस बी यादव ने पिछले दिनों आ, सरकार को पत्र लिखकर आग्रह किया था कि मौजूद परिस्थितियों में बिना किसी विलंब के आठवें वेतन आयोग का गठन किया जाए। Indian railway technical supervisor association IRTSA ने भी केंद्रीय वित्त मंत्री से आग्रह किया है कि केंद्र सरकार को बिना किसी देरी के आठवें वेतन आयोग का गठन करना चाहिए। यानी कि अब गवर्नमेंट पर गवर्नमेंट से पूछा जा रहा है कि गवर्नमेंट कब तक इसका करेगी जो है गठन। अब यह सरकार कर नहीं नहीं कर रही है विचार। संसद के पिछले सत्र के दौरान सरकार ने आठवें वेतन आयोग के गठन को लेकर दो टूक जवाब दे दिया था। छह फरवरी को राज्यसभा में सांसद ने आठवें वेतन आयोग के गठन को लेकर सवाल पूछा था। वित्त राज्य मंत्री मिस्टर पंकज चौधरी ने इस सवाल के जवाब में कहा, सरकार के पास इस प्रकार का अभी कोई भी प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है, जैसे मैंने बताया भी। हालाँकि उन्होंने वेतन आयोग के गठन को लेकर पांचवी बड़ी अवस्था, अर्थव्यवस्था और तीस वर्ष से महँगाई का सामना यह तर्क भी दिया। आगे सरकार द्वारा सातवें वेतन आयोग के केंद्रीय वेतन आयोग के पैरा 1.22 पर विचार न करने और उसे अनुमोदित न किए जाने के फाइलों का दर्ज कारण है। क्या इस तथ्य के कारण है कि सरकार वेतन आयोग संबंधी खर्च वहन करने की स्थिति में नहीं है? क्या इसलिए आठवें वेतन आयोग के गठन का कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है? यदि इससे संबंधित ब्यौरा क्या है? तो ये सारी चीज़ें उसमें पूछी गई थी और इसमें जवाब में बोला गया था, मिस्टर पंकज चौधरी ने जवाब में बोला था कि सातवें वेतन आयोग के आधार पर वेतन और भत्तों में संशोधन को अनुमान अनुमोदन देते समय केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस मामले पर भी कोई विचार नहीं किया है और आगे का आगे सरकार के पास इस प्रकार का कोई भी प्रस्ताव नहीं है। जैसा कि मैं अपने सारी प्रीवियस वीडियोस में सारी बातें आपको बताता रहा हूँ। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि इसमें एक, एक, एक और पैराग्राफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसमें ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। आप देख सकते हैं दो करोड़ एवं दो करोड़ कर्मचारियों और पेंशनर्स की बात करें तो स्टाफ साइट की राष्ट्रीय परिषद जेसीएम और अखिल भारतीय रक्षा रक्षा कर्मचारी महासंघ के महासचिव श्री श्री कुमार का कहना है कि कर्मचारियों के DA का आंकड़ा पचास फ़ीसदी हो चुका है। अब केंद्र सरकार के समक्ष दमगार समक्ष आठवें वेतन आयोग के गठन का प्रस्ताव रखा जाएगा। अखिल भारतीय राज्य सरकारी कर्मचारी महासंघ के अध्यक्ष सुभाष लांबा के मुताबिक आठवें वेतन आयोग का गठन न होने से देश भर में दो करोड़ सरकारी कर्मचारियों, पेंशनर्स इससे पेंशनर्स की भारी नाराज़गी देखी जा सकती है। कर्मचारी संगठनों ने केंद्र सरकार द्वारा आठवां वेतन आयोग को गठित न करने को लेकर अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण बताया है। भारत पेंशनर समाज ने भी आठवें वेतन आयोग की गठन की मांग उठाई है। तो आप देख सकते हैं कि अलग अलग पेंशनर्स और यूनियंस हैं, वो लगातार सरकार से इसके रिगार्डिंग बातचीत कर रहे हैं और सरकार को इससे पहले भी कर्मचारियों और पेंशनर्स को लेकर के कई सारे इसमें इश्यूज़ हैं, कई सारे मुद्दे जो हैं वो लेकर सरकार के सामने आते हैं। लेकिन आगे आने वाले दिनों में जब देखना होगा क्या वाकई में आठवें वेतन आयोग या डी मर्जिंग जैसी सिचुएशन होती है, आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा। आपके हिसाब से कौन से फॉर्मूले बेस्ट हैं, क्या DA मर्जिंग होनी चाहिए, वो भी हमें आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़, इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.